हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में हमें एक सेमी सर्कल दिया है, इसका रेडियस क्या है, कैपिटल आर है, ठीक है। और इस सेमी सर्कल के अंदर हमने क्या किया है, trapezium को इंस्क्राइब किया है, ठीक है। trapezium का जो लोअर बेस है वो किसमें है, वो diameter पे है, सेमी सर्कल के diameter के ऊपर है, ठीक है। और हमें क्या करना है, इस trapezium का लार्जेस्ट एरिया क्या करना है इस क्वेश्चन में फाइंड करना है, ठीक है। सपोज मान लीजिए ये एंगल क्या है आपका, थीटा है, ठीक है। ये एंगल क्या है, थीटा है, और ये लेंथ क्या है आपकी आर, ये जो आपका क्या है रेडियस ऑफ सेमी सर्कल है, ठीक है। ये भी क्या है आपका रेडियस ही है, ठीक है, ओके। और ये, ये भी क्या, ये वाली जो लेंथ है क्या, ये भी आपकी रेडियस है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये थीटा ये आर है, तो ये लेंथ क्या हो जाएगी, ये लेंथ आर कॉस थीटा हो जाएगी, ठीक है। ये भी आर है, और ये इस एंगल को भी क्या मान रहा हूँ मैं, ये भी एंगल आपका थीटा ही होगा, ठीक है। तो ये भी लेंथ क्या हो जाएगी आपकी, आर कॉस थीटा हो जाएगी, ठीक है। ये लेंथ आर कॉस थीटा है, और ये जो परपेंडिकुलर लेंथ है क्या हो जाएगी, आर साइन थीटा, ठीक है। और ये वाली जो परपेंडिकुलर लेंथ है ये भी क्या हो जाएगी आपकी, आर साइन थीटा हो जाएगी, ठीक है। ओनली कौन सी लेंथ है, परपेंडिकुलर लेंथ क्या हो जाएगी आपकी, आर साइन थीटा हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए हमें इस trapezium का क्या निकालना है, एरिया निकालना है, ठीक है। तो देखिए एरिया ऑफ trapezium क्या होता है, एरिया ऑफ trapezium, ठीक है। एरिया ऑफ trapezium निकालने का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है half into sum of parallel sides into height, ठीक है। Half into sum of parallel sides. तो देखिए यहाँ पर जो पैरेलल साइड्स है, एक साइड ये है, दूसरी साइड ये है, तो ठीक है। तो देखिए जो ये वाली साइड है इसका, इसका लेंथ क्या हो जाएगी, तो टू आर हो जाएगा, क्योंकि diameter है, अ, सेमी सर्कल का। और जो दूसरा वाला साइड है इसका लेंथ क्या हो जाएगा, देखिए R cos theta plus R cos theta, यानी किसके इक्वल हो जाएगा, twice of R cos theta के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो पैरेलल साइड का लेंथ हो गया इंटू हाइट, हाइट देखिए trapezium का हाइट किसके इक्वल हो जाएगा, आर साइन थीटा के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये क्या आ चुका है, एरिया ऑफ trapezium आ चुका है, ठीक है। तो इसे मैं किसके इक्वल मान रहा हूँ, ए के इक्वल मान रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए दिस इंप्लाई ए, थोड़ा सा इसको हम सिंप्लीफाई के ले रहे हैं, ए किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर हो जाएगा sine theta cos theta, sine theta cos theta plus का क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसको हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं थीटा के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमें क्या करना है, इसका लार्जेस्ट एरिया निकालना है। तो ये थीटा का फंक्शन है, इसे हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं D A by D theta. देखिए किसके इक्वल हो जाएगा, आर स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। आर स्क्वायर टाइम्स देखिए यहाँ से ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, माइनस का साइन स्क्वायर थीटा प्लस का क्या हो जाएगा आपका कॉस थीटा, ठीक है। और इसको हम क्या करते हैं, जीरो के इक्वल पुट कर देते हैं। तो दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से क्या आ जाएगा आपका, इसे मैं लिख रहा हूँ one minus cos square theta, तो two cos square theta plus cos theta minus one, cos theta minus one किसके इक्वल हो जाएगा आपका, जीरो के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। थोड़ा इसे और सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए किसके इक्वल हो जाएगा, two cos square theta plus का टू कॉस थीटा।
माइनस का क्या हो जाएगा, कॉस थीटा माइनस का वन, जीरो के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम तो कॉस थीटा क्या कर रहे हैं, कॉमन ले रहे हैं, तो क्या आ जाएगा देखिए कॉस थीटा प्लस का वन, और यहाँ से माइनस वन कॉमन ले रहे हैं तो क्या आ जाएगा, कॉस थीटा प्लस का वन, और किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। दिस इम्प्लाइज यहाँ से आ जाएगा two cos theta minus one into cos theta plus one, ठीक है, किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो दिस इम्प्लाइज देखिए यहाँ से कॉस थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, cos theta is equal to one upon two, और क्या आ जाएगा कॉस थीटा का वैल्यू माइनस वन, ठीक है। बट क्या हो जाएगा, cos theta is equal to minus one not possible हो जाएगा, ठीक है। Cos theta is equal to minus one क्या होगा, इज नॉट पॉसिबल, ठीक है, नॉट पॉसिबल, ठीक है। रीजन है अगर कॉस थीटा माइनस वन होगा तो थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। बट जो यहाँ पर थीटा है, थीटा का वैल्यू किसके बीच में लाई करेगा, जीरो से ओनली पाई बाई टू के बीच में लाई करेगा, ठीक है। तो this imply theta equal to pi क्या हो जाएगा, ये आपका नॉट पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ओनली पॉसिबल वैल्यू क्या हो जाएगा, cos theta is equal to one by two, ठीक है। इस केस में, इस, इस केस में थीटा का वैल्यू क्या पॉसिबल हो जाएगा, थीटा का वैल्यू आपका पाई बाई थ्री यानी सिक्सटी डिग्री जो है क्या हो जाएगा, पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब चेक कर लेते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव तो आ चुका है, अब सेकंड डेरिवेटिव चेक कर लेते हैं क्या आएगा, ठीक है। तो देखिए सेकंड डेरिवेटिव निकालने के लिए इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, d two A by d theta का स्क्वायर, देखिए क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, आर स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये माइनस का क्या हो जाएगा फोर, दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे minus four cos theta sine theta, minus का क्या हो जाएगा साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सेकंड डेरिवेटिव का वैल्यू निकाल लेते हैं, कहाँ पर at theta is equal to pi by three के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। देखिए theta is equal to pi by three के करस्पॉन्डिंग सेकंड डेरिवेटिव का वैल्यू क्या, क्या आ रहा है देखिए, तो रखेंगे तो यहाँ पर ध्यान से देखिए सब पॉजिटिव होंगे और ये माइनस माइनस मिलके क्या बना देगा, आर स्क्वायर भी पॉजिटिव है, ये माइनस क्या बना देगा, इसे नेगेटिव बना देगा। चलिए फिर भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं, माइनस फोर टाइम्स क्या आ जाएगा देखिए वन बाई टू इंटू आ जाएगा रूट थ्री बाई टू और माइनस का आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, तो ये वैल्यू कैसी हो जाएगी आपकी नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है। और किसके लिए, for theta is equal to pi by three के लिए ये वैल्यू कैसी आ रही है, नेगेटिव आ रही है। तो अगर सेकंड डेरिवेटिव क्या हो जाए, नेगेटिव हो जाए, तो दिस इंप्लाइज उस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग क्या, क्या आता है, फंक्शन का ऑलवेज कैसा वैल्यू आता है, मैक्सिमम वैल्यू आता है, ठीक है। तो दिस इंप्लाइज यहाँ से हम लिख सकते हैं largest area, largest area, area देखिए ए किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए R square, R square sine theta into क्या था, कॉस थीटा प्लस वन था, ठीक है। बस हम इसमें क्या पुट कर देंगे, theta is equal to pi by three, तो क्या आ जाएगा देखिए root R square root three by two, ठीक है, इंटू क्या आ जाएगा one by two plus one आ जाएगा। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें, R square root three by two into क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो क्लियरली यहाँ से क्या आंसर आ जाएगा, three root three root three by four times क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आंसर मैच करवा लेते हैं। क्लियरली यहाँ से क्या हो जाएगा आपका option one is the right option. I hope you understood it well. Thank you.